हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज हम class 12 Maths के chapter 8 application of integrals की exercise 8.1 के बचे हुए क्वेश्चंस करेंगे, मतलब क्वेश्चन नंबर 8 टू 13। तो देखो दोस्तों, इस एक्सरसाइज, ये जो चैप्टर है ना application of integrals, इसमें आपको तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। बहुत नॉर्मल सी चीज़ें हैं। एक तो कुछ ग्राफ्स आपको पता होने चाहिए, जैसे सर्कल का, इलिप्स का एंड पैराबोला, ठीक है, हाईएस्ट ये हाइपरबोला का ग्राफ पता हो ये ज़रूरी नहीं है। फिर लाइंस की हॉरिजॉन्टल क्या होती है, वर्टिकल कौन सी होती है, मॉडुलस का ग्राफ क्या होता है, और ज़्यादा करो तो एक्स क्यूब का माइनस एक्स क्यूब का डायग्राम कैसा बनता है, और साइन एक्स कोस एक्स का तो आपको पता ही होगा, ठीक है। तो कुछ डायग्राम्स आपको पता होने चाहिए। फिर बाद में आता है सम इंटीग्रेशन फॉर्मूलाज, मतलब बहुत नॉर्मल फॉर्मूलाज, जैसे एक्स की पावर एन का, साइन एक्स का, कोस एक्स का, अंडर रूट एक्स का आप डायरेक्ट याद रखो क्या होता है, टू बाई थ्री एक्स की पावर थ्री बाई टू। और ऐसे एक ये फॉर्मूला और आता है under root a square minus x square, ठीक है। बड़े फॉर्मूलों में बस यही फॉर्मूला है, एक ही है, और मैंने मतलब सारे सारा चैप्टर देख लिया, इसके अलावा और कोई बड़ा फॉर्मूला लग ही नहीं रहा इसके अंदर। फिर दोस्तों दो कंसेप्ट हम यहाँ पे लगाते हैं। अगर हमें एक्स की लिमिट्स वगैरह पता है, जैसे यहाँ पे हमें एरिया निकालना, तो ये एक्स बराबर ए से एक्स बराबर बी, ये एरिया निकालना है, तो हम क्या लगाते हैं, ऊपर वाला ग्राफ माइनस नीचे वाला ग्राफ, और वो एक्स के रिस्पेक्ट में हम इंटीग्रेशन कर देते हैं। लेकिन अगर हमें जैसे यहाँ पे एक्स वाली लिमिट्स पता है, अगर ये वाली लिमिट्स ना पता हो कि हमें वाई वाली लिमिट्स पता हो, हमें ये वाला एरिया निकालना हो जो कि वाई एक्सिस के साथ में अटैच्ड हो, ठीक है, या फिर वाई की लिमिट्स पता हो, तब हमें अगर ये एरिया निकालना हो तब क्या लगाते हैं, वाई की लिमिट्स और वाई के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन। लेकिन यहाँ पे क्या आता है, राइट वाला माइनस लेफ्ट वाला आता है, मतलब दायां माइनस बायां, वो हमें करना पड़ता है। इधर वाला राइट वाला माइनस लेफ्ट वाला अगर आप करोगे तो ऑटोमेटिकली एरिया आएगा और वो एकदम पॉजिटिव एरिया हमें देखने को मिलेगा। अभी हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 से। इसमें देखो क्या बोला है, the area between x equal to y square, ये एक कर्व है, देखेंगे कौन सा है, and x equal to 4 ये एक लाइन है, is divided into two equal parts by the line x equal to a, then find the value of a. मतलब ये लाइन कहाँ से जा रही है, क्या है उसकी इक्वेशन, वो हमें बताना है। X equal to a, a हमें यहाँ पे नहीं पता, तो ए अगर हम बता देंगे तो हमें ये लाइन मिल जाएगी। देखो सबसे पहले डायग्राम, सबसे पहले डायग्राम बनाओ। X equal to y square, इसका डायग्राम कैसे बनेगा, देखो वाई स्क्वायर है ना, तो अगर मैं यहाँ पे डायग्राम लिस्ट निकालूँ तो ये पैराबोला टाइप का होगा। वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, तो ये भी क्या है, y square equal to x, ठीक है, वाई का स्क्वायर है और एक्स इधर पॉजिटिव है, तो इसका डायग्राम कैसा बनेगा, इधर मतलब राइट वर्ड बनेगा, राइट की तरफ झांकता हुआ बनेगा, राइट की तरफ खुला मिल, मिलेगा हमें दाईं तरफ। तो यहाँ पर मैं बना लेता हूँ डायग्राम। सबसे पहले जो मेन कर्व है ना वहीं से चालू किया करो।
ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, तो अपना जो वाई स्क्वायर बराबर एक्स है उसका डायग्राम कुछ ऐसा में मिलेगा। ये कौन सा है, यही कर्व अपना y square equal to x, ये पैराबोला है। अब x इक्वल टू चार ये कहाँ पर होगी, देखो x इक्वल टू फोर होता है ना, x इक्वल टू कॉन्स्टेंट जो होती है ना वो लाइन होती है वर्टिकल, एकदम खड़ी लाइन बनेगी। तो समझो कि यहाँ पर बन गया अपना x इक्वल टू फोर, ये है x इक्वल टू फोर, ये अपना वाई एक्सिस है और ये अपना एक्स एक्सिस है, ठीक है। तो ये बन गया अपना x इक्वल टू फोर। जो x इक्वल टू फोर लाइन होगी वो यहाँ से गुजरेगी, ये वाला पॉइंट क्या हो गया चार कोमा जीरो। अब देखो क्या बोला है, the area between x equal to y square, मतलब ये curve and x equal to four, ये लाइन, इन दोनों के बीच में एरिया कुछ फंस गया, हाँ फंस गया ना, ये पूरा एरिया, ये जो दिख रहा ना, यहाँ से लेके ये जाके और ये एरिया, ठीक है, ये जो एरिया यहाँ पे बीच के अंदर बंद गया ना, इसके एरिया की बात कर रहा है ये। क्या बोला है, divided into two equal parts, ये जो पूरा एरिया ना इसके इक्वल दो पार्ट्स हो गए, है ना, दोनों पार्ट्स का एरिया इक्वल है। By the line x equal to a, find the value of a. X equal to a line कहाँ पर बनेगी, वहाँ पे बनेगी जहाँ से हम इस एरिया के दो टुकड़े कर सकें। और वैसे भी देखो x बराबर ए, इसकी शक्ल से लग रहा है कि ये कैसी लाइन होगी, वर्टिकल लाइन होगी। तो मैं यहाँ पर एक और वर्टिकल लाइन बनानी है, इधर तो है x बराबर चार, तो जो x बराबर ए होगी एक वर्टिकल लाइन इस तरह बनानी है कि इस एरिया के दो टुकड़े हो जाए, इस पूरे पोर्शन के दो टुकड़े हो जाए और वो दोनों टुकड़ों का एरिया बराबर हो, तो वो x बराबर ए करीबन यहाँ कहीं पर बन सकती है। ये ऐसी लाइन बन जाएगी। कौन सी लाइन होगी ये, x इक्वल टू ए, ठीक है दोस्तों। ऑब्वियसली इधर बीच में ही होनी चाहिए, x बराबर चार से लेफ्ट और इस जीरो कोमा जीरो से राइट में ही होनी चाहिए, इनके इस पूरे पोर्शन के बीच में से जाएगी तभी तो इस पूरे एरिया को हाफ हाफ में डिवाइड करेगी। और ये मैंने ऐसे खड़ी लाइन ही क्यों बनाई है, क्योंकि x बराबर a इसका मतलब क्या है, एक वर्टिकल लाइन ही बनेगी, आप ऐसे हॉरिजॉन्टल वगैरह नहीं बना सकते, ठीक है, x बराबर a पर वर्टिकल ही बनेगी इसलिए। अब देखो दोस्तों, इस लाइन ने, इस लाइन ने ये जो पोर्शन है ना, ये, ये वाला, इसके दो टुकड़े कर दिए, इसके दो टुकड़े कर दिए, ये वाला एरिया आ जाएगा, मतलब ये इधर से जाके ये जाके हम ये वाला एरिया निकाल लेंगे, ये एरिया अलग हो गया और ये एरिया अलग हो गया। अब देखो दोस्तों, यहाँ पर जब हम कैलकुलेशन करेंगे ना, तो इधर वाले पूरे एरिया की कैलकुलेशन नहीं करेंगे। ऐसा समझो कि अगर ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, अगर इसका एरिया अपना ए वन है तो इस ये नीचे वाला भी क्या होगा, ए वन होगा ही होगा, ठीक है। तो इस पार्ट का टोटल एरिया कितना हो गया, ए वन और A one, two A one हो गया। क्या हो गया ये, टू ए वन। ऐसे ही इस पार्ट के बीच में जो x बराबर ए लाइन है, इसके दाईं तरफ जो ये बचा हुआ पार्ट जो है, समझ लो कि इसका ये एरिया कितना है, ए टू, तो अगर ये ए टू तो ये भी क्या होगा, ए टू होगा, क्योंकि सिमेट्रिक है ना। हम यहाँ पे किस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे हैं, सिमेट्रिक होने का फ़ायदा उठा रहे हैं, ठीक है। जो पैराबोला होता है वो ये वाला जो पैराबोला वो एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है। तो तो इधर वाला एरिया कितना हो गया, ये वाला, ये है टू ए वन और ये है टू ए टू। अब क्वेश्चन में क्या बोला कि ये दोनों बराबर है, ये जो एक्स बराबर ए लाइन है ना, इसने इस पूरे पोर्शन के दो टुकड़े कर दिए, एक टुकड़ा इधर आ गया टू ए वन एरिया वाला और एक टुकड़ा ये आ गया टू ए टू वाला, और इक्वल पार्ट्स किए तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। टू ए वन बराबर टू ए टू, तो क्या हो गया, ए वन बराबर ए टू हो गया। अगर हम ये चीज़ प्रूव कर देते हैं, ये तो हमें प्रूव करना, अच्छा प्रूव क्या है, ये दे रखा है एक टाइप से, क्या है, गिवन है, क्या ये गिवन है। तो गिवन ये था कि ये पूरा एरिया इधर इस पूरे एरिया के बराबर है। मैंने सिमेट्रिसिटी लगाई तो इस एरिया के भी मैंने दो टुकड़े कर लिए ए वन ए वन, इसके भी मैंने दो टुकड़े कर लिए ए टू ए टू। तो ये कंप्लीट कितना हो गया टू ए वन, और ये कंप्लीट कितना हो गया टू ए टू। दोनों को एज यहाँ पे डिस्कस्ड, यहाँ पे गिवन था ना कि दोनों बराबर है, तो मैंने बराबर रख दिए हैं, तो ए वन बराबर ए टू आ गया। अब मैं कैलकुलेशन जब करूँगा ना तो इसका एरिया इसके बराबर कर दूंगा, नीचे वाला बराबर करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर अभी हमने देख लिया है, है ना। आ, ये आधा आधा हो जाएगा, अगर ये पूरा बराबर होगा तो इसका आधा और इसका भी आधा बराबर होगा ही होगा। तो ए वन बराबर ए टू ये हमें यहाँ पे लगा देना चाहिए ताकि हमारा ये ए की वैल्यू निकल आए। अब ये कैसे लगाएंगे, देखो आ, ये वाला पॉइंट क्या हो गया, ये जैसे यहाँ पे ये चार कोमा जीरो हो गया ना, एक्स बराबर चार की वजह से ये हो गया चार कोमा जीरो, तो एक्स बराबर ए की वजह से ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा, ए कोमा जीरो। तो हम करें क्या करेंगे, ये ए वन एरिया निकालने के लिए ना, ए वन एरिया निकालने के लिए मैं इंटीग्रेशन करूँगा और ए टू एरिया निकालने के लिए भी मैं इंटीग्रेशन करूँगा, दोनों को बराबर रख दूंगा। तो अभी ए वन एरिया कैसे निकालेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक इंटीग्रेशन कर देते हैं। अभी मैं जो ऐसे यहाँ से पेन उठाकर यहाँ पे लगा रहा हूँ ना, तो मैं एक्स एक्सिस के अलोंग चल रहा हूँ, है ना। यहाँ पर एक्स एक्सिस की वैल्यू क्या है, यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट क्या है इसका जीरो, यहाँ पे इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या है ए, तो यहाँ पे लिमिट्स क्या हो जाएगी जीरो से लेके ए तक। यहाँ पर एक्स की चीज़ आएगी, लेकिन जब हम एक्स की लिमिट्स लगाते हैं तो हम क्या करते हैं, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला ऐसा लगाते हैं। तो यहाँ पे ऊपर वाला माइनस नीचे वाला लगाऊंगा, ऊपर कौन है, कर्व है, और नीचे कौन है, अपना एक्स एक्सिस है। तो यहाँ पर मैं ऊपर की तरफ रखूँगा, पहले तो कर्व रखूँगा और फिर बाद में minus x, sorry x axis आ जाएगा। कौन सा एक्सिस आ जाएगा, एक्स एक्सिस आ जाएगा, ठीक है। ऐसा करना पड़ेगा, ये ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, ऐसे कर रहे हैं। अच्छा, जो भी होगा यहाँ पे डॉट डी एक्स लगाना पड़ेगा, क्योंकि हमने लिमिट्स रखी है एक्स की, एक्स बराबर जीरो से लेके एक्स बराबर ए तक, तो इंटीग्रेशन भी फिर एक्स के रिस्पेक्ट में ही होगा। यहाँ पर कर्व लिखूंगा मैं, ऊपर वाला क्या है, ऊपर क्या है, कर्व है ये। तो देखो कर्व में मतलब एक्स के रिस्पेक्ट में करूँगा तो एक्स की टर्म आनी चाहिए, और कर्व की इक्वेशन क्या है, वाई स्क्वायर बराबर एक्स। तो ऐसा थोड़ी कि मैं यहाँ पे सिंपली एक्स लिखूंगा, नहीं, यहाँ से आप वाई की वैल्यू निकालो। जब हम वाई की वैल्यू निकालते हैं तो इससे आप घबराना मत कि यार हमें तो एक्स के रेस्पेक्ट में करना, तो फिर हम वाई की वैल्यू क्यों, क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि दोस्तों जब हम वाई की वैल्यू निकालते हैं ना तो वाई की वैल्यू किस में आएगी, एक्स की टर्म्स में आएगी। अब ऐसा थोड़ी होगा कि वाई की वैल्यू वाई में आ जाएगी, नहीं, वाई की वैल्यू एक्स की टर्म्स में आएगी, एक्स की वैल्यू वाई की टर्म्स में, ऐसे। तो वाई की वैल्यू निकालो तो वाई स्क्वायर बराबर एक्स है ना, तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, प्लस माइनस रूट एक्स हो जाएगा। अब ये प्लस माइनस का क्या खेल है, देखो y बराबर प्लस कब होता है ऊपर की तरफ, और y बराबर माइनस कब होता है नीचे की तरफ। तो अभी अपना काम क्या है, ये ऊपर वाला पोर्शन, नीचे वाला तो मैं कैलकुलेट कर ही नहीं रहा, मैं ऊपर वाले से चीज़ों को निकाल लूँगा। ऊपर की वाला है तो ये एक्स बराबर वाई बराबर क्या लूँगा मैं, प्लस कर लूँगा, प्लस का रूट एक्स, तो करो मतलब रूट एक्स आ गया, माइनस माइनस एक्स एक्सिस मतलब एक्स एक्सिस मतलब वाई बराबर जीरो, तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा। फिर अगला मैंने ए वन, ए वन की वैल्यू निकाल लिया। अब अब आते हैं ए टू पर। ए टू मतलब ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन ए से चालू होगा और चार पे ख़त्म हो जाएगा, तो लोअर लिमिट ए होगी और अपर लिमिट चार होगी। यहाँ पर क्या आएगा फिर से इस पोर्शन, अगर आप ए टू को थोड़ा ध्यान से देखो, ए टू को, तो ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, ऊपर वाला इतना सही है, अब इतना सा मतलब क्या है, ये भी तो पैराबोला का पार्ट ही तो है, तो मैं पैराबोला से ही वो निकालूंगा, क्या आ जाएगा अगेन रूट एक्स आ जाएगा। ऊपर वाला क्या हो गया कर्व हो गया, माइनस नीचे वाला, नीचे वाला क्या है इस पोर्शन में ए टू, हम ए टू कैलकुलेट कर रहे हैं ना, तो ए टू वालों को ए टू जो एरिया ना उसको नीचे से किसने कवर कर रखा है, इसने, इसने मतलब एक्स एक्सिस ने, तो वाई बराबर जीरो, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा जीरो आ जाएगा, डॉट डी एक्स ऐसे। ठीक है दोस्तों, अब ये दोनों बराबर है। क्वेश्चन में बोला है कि divide divided into two equal parts, तो दोनों को मैंने इक्वल कर दिया है। अभी हमें क्या निकालना है, then the find the value of a. अब यहाँ पे ए आ जाएगा, उसकी वैल्यू निकाल लेंगे। देखो ए फंस जाएगा यहाँ पर। अंडर रूट एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, अभी मैंने बोला था टू बाई थ्री एक्स की पावर थ्री बाई टू ये होता है। ये टू बाई थ्री कॉन्स्टेंट है तो इसको मैंने बाहर निकाल लिया लिमिट से। लिमिट क्या है जीरो टू ए, वो मैं ओनली वेरिएबल लगा देता हूँ जीरो टू ए बराबर। इधर भी रूट एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा टू बाई थ्री एक्स की पावर थ्री बाई टू। तो अब लिमिट्स क्या है, ए से लेके फोर तक है, ए से लेके फोर तक, तो टू बाई थ्री से टू बाई थ्री तो कट जाएगा। यहाँ पे लिमिट्स डालते हैं तो ए इसमें डालूंगा तो क्या हो जाएगा ए की power three by two minus zero डालूंगा तो जीरो की power three by two zero हो जाएगा। इधर चार डालूंगा तो फोर की power three by two minus a डालूंगा तो ए की पावर थ्री बाई टू ऐसा हो जाएगा। ठीक है, lower upper minus lower upper minus lower. अब हम इसको सोल्व कर लेते हैं फर्दर। देखो ये ए की power two three by two और ये भी ए की पावर थ्री बाई टू, ये माइनस में तो इसको मैं इधर ले आऊँगा तो ट्वाइस ऑफ ए की पावर थ्री बाई टू बन जाएगा इक्वल टू जीरो का कोई मतलब नहीं है, ये बचा फोर की पावर थ्री बाई टू। अरे यार इसको सोल्व करते हैं तो फोर की पावर थ्री बाई टू को ऐसे लिख लेता हूँ मैं, फोर की पावर वन बाई टू की पावर थ्री, समझ गए। थ्री बाई टू को मैंने one by two into three लिख लिया तो थ्री हो गया होल पावर थ्री। फोर की पावर वन बाई टू मतलब फोर का अंडर रूट दो हो जाएगा, दो की पावर तीन, दो की पावर तीन मतलब आठ हो गया। तो यहाँ पे आ गया टू ए की पावर थ्री बाई टू बराबर आठ, दो इस चार आठ को कटेगा तो चार बच जाएगा यहाँ पे, तो ए बराबर ए की पावर थ्री बाई टू बराबर चार हो गया। अगर आपको ए निकालना है तो इसकी पावर थ्री बाई टू को उधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा चार की पावर, इधर तो पावर थ्री बाई टू है, उधर जाके उल्टी हो जाएगी, मतलब थ्री बाई टू का उल्टा टू बाई थ्री।
ऐसा बन जाएगी, ठीक है। तो ए की वैल्यू हमें मिल गई। कैसे कैसे किया हमने इस क्वेश्चन को, यहाँ पे बोला था एक पैराबोला है x equal to y square, एक लाइन एक्स बराबर चार, तो मैंने डायग्राम बनाया तो ये एक्स बराबर चार की लाइन बन गई और ये अपना पैराबोला बन गया। अब ये जो पोर्शन है, ये यहाँ से लेके ये वाला जो पोर्शन है, इसके इक्वली दो टुकड़े करने हैं और करने कौन आएगी, ये वाली लाइन एक्स बराबर ए, तो एक्स बराबर ए मैंने ऐसे बना दी। तो इस एक्स बराबर ए, ये यहाँ पर एक्स बराबर ए है, इसके इधर वाले पोर्शन का एरिया बराबर इसके इधर वाले पोर्शन का एरिया। तो मैंने क्या किया, इधर वाले जो पोर्शन है उसके भी दो टुकड़े ले लिए, ए वन ए वन, क्योंकि सिमेट्री का तो जैसा ऊपर वाला पार्ट होगा पैराबोला का वैसा ही नीचे वाला पार्ट भी होगा। तो ये ए वन लिया तो ये भी ए वन हो गया, ऐसे मैंने इधर ए टू लिया तो ये भी ए टू हो गया। अभी मैं इनको अलग अलग क्यों ले रहा हूँ, ताकि थोड़ी देर बाद बराबर रख देंगे। देखो इधर का टू ए वन ये बराबर इधर का टू ए टू ये, ये चीज़ गिवन है क्वेश्चन में कि divided into two equal parts, ये गिवन है तो मैंने लगा दिया, ठीक है। अच्छा फिर बाद में टू से टू कट गया, ए वन बराबर ए टू आ गया। तो अब ए वन मतलब ये ऊपर वाला निकालने की ज़रूरत थी मेरे को, ये नीचे वाला भी साथ में निकालने की ज़रूरत नहीं है, है ना। अभी ये अगर हम ए वन बराबर ए टू ये लगा देंगे तो वही बात हो जाएगी कि ये टोटल टू ए वन बराबर टू ए टू, बात बराबर ही है। तो मैंने ए वन लगा दिया, कैसे ये वाला कैसे लगाऊंगा मैं, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, और ऐसे मैंने ए टू लगा दिया, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला। इसके ऊपर क्या है कर्व, और इसके ऊपर भी क्या है कर्व है, ये वाई बराबर प्लस का रूट एक्स ऊपर है ना, तो प्लस वाला रूट एक्स लूँगा। अगर ये नीचे इस इस पोर्शन की इस पोर्शन का जिक्र होता तो मैं माइनस का रूट एक्स लेता। खैर ऊपर वाला कर्व ही है और नीचे वाला भी अपना एक्स एक्सिस ही है, तो दोनों में root x minus zero root x minus zero ही आएगा, लेकिन लिमिट्स अलग अलग आएगी। पहला पोर्शन जीरो से ए तक जा रहा है क्योंकि एक्स बराबर ए है ना, ये एक्स बराबर ए है तो जीरो से ए तक, और दूसरा वाला जो पोर्शन जाएगा वो ए से लेके चार तक, ए से लेके चार तक। फिर बाद में तो आगे इंटीग्रेशन और वैल्यू निकाल ली, खत्म। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो दोस्तों ये है question number nine, find the area of the region bounded by the parabola y equal to x square and y equal to modulus x. अच्छा तो एक काम करते हैं, इनको वैसे डायग्राम बनाएंगे फिर देखेंगे कि कौन सा एरिया बाउंडेड है, कौन सा ऐसे बंधा हुआ है, क्लोज्ड, वो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर हमें कोई कन्फ्यूजन होता तो हम क्या करेंगे, इनको अलग अलग ड्रॉ कर लेते हैं पहले। जैसे y बराबर मॉडुलस x का डायग्राम कैसा बनता है, कुछ ऐसा बनता है ना, वी शेप होता है, ऐसा बनता है, फिर बाद में यहाँ से ऐसे उठता है सीधी सीधी लाइन। यहाँ पर इस जैसे ये कंप्लीट तो y बराबर मॉडुलस x का डायग्राम हो ही गया, इसको कंप्लीट हम क्या बोलते हैं, y बराबर मॉडुलस x का डायग्राम ग्राफ। लेकिन अगर इसके हम टुकड़े टुकड़े बोले तो ये वाला जो टुकड़ा ना, ये इसकी एक ब्रांच हो गई, ये ब्रांच क्या है, y बराबर x, ठीक है। और ऐसे ये वाली ब्रांच क्या है, y बराबर माइनस एक्स, ठीक है दोस्तों। तो और वैसे भी आप देखोगे तो इधर का ग्राफ और इधर का ग्राफ, दोनों ग्राफ क्या है आपस में सिमेट्रिक है, क्या ये सिमेट्रिक है।
है ना दोस्तों। तो ये y बराबर मॉडुलस x का डायग्राम ऐसा बनता है। तो अब y बराबर एक्स स्क्वायर का देखें तो देखो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट पॉजिटिव है तो एक टाइप से अपवर्ड पैराबोला बनेगा। और वैसे तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म में भी आप देख सकते हो, जैसे यहाँ पर आ, क्या है एक्स स्क्वायर है ना, तो एक्स स्क्वायर ये रहा, x square equal to four a y का डायग्राम अपवर्ड पैराबोला होता है, ठीक है, वो ओरिजिन से स्टार्ट होता है। तो इसका डायग्राम कुछ इस प्रकार बन सकता है कि ये वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस और कुछ ऐसा, ये क्या हो गया अपना y बराबर एक्स स्क्वायर का हो गया। अगर हमें यहाँ से x की वैल्यू निकालनी हो तो x की वैल्यू क्या होगी, देखो y बराबर एक्स स्क्वायर है ना, तो अगर मैं अंडर रूट लूँ दोनों तरफ तो ये क्या हो जाएगा अंडर रूट वाई बराबर ये हो जाएगा x। लेकिन जब मैं दोनों तरफ अंडर रूट लूँगा तो प्लस माइनस लगेगा। तो वैसे देखो जैसे हमने यहाँ पे दो ब्रांच बनाई ना, एक बार एक बार y बराबर x, एक बार y बराबर माइनस एक्स, तो ऐसे यहाँ पर बन गया प्लस माइनस रूट वाई लग गया। तो प्लस वाला कब लेंगे, देखो प्लस एक्स बराबर प्लस का रूट वाई ये दाईं तरफ हो जाएगा। जैसे x की वैल्यू पॉजिटिव और x की वैल्यू नेगेटिव, x की वैल्यू पॉजिटिव इधर होती है, ये पॉजिटिव x है, और इधर की तरफ नेगेटिव x इधर होता है, है ना। तो y बराबर y बराबर ये जो ब्रांच है ना, ये वाली जो ब्रांच है इस पैराबोला की जो राइट साइड वाली ब्रांच है, इसकी इक्वेशन क्या होगी, y बराबर सॉरी y नहीं x बराबर प्लस का रूट वाई, ठीक है। और अगर आपको ये इस ब्रांच की ओनली इस ब्रांच की इक्वेशन चाहिए, पूरे पैराबोला की नहीं, ओनली इस ब्रांच की इक्वेशन चाहिए, तो ये क्या हो जाएगी, ये माइनस वाला पार्ट है ना, y बराबर माइनस रूट सॉरी x बराबर माइनस रूट वाई, एक्स बराबर माइनस रूट वाई, ठीक है दोस्तों। और ये भी आप देखोगे तो इधर और इधर क्या है, सिमेट्रिक है, क्या ये सिमेट्रिक है। अच्छा, हमें कौन सा एरिया बाउंड हो गया उसको बताने के लिए अब इन दोनों डायग्राम को एक ही ग्राफ पर बनाना पड़ेगा। तो अब मैं जो चीज़ लिखूंगा वो आपको एकदम दिमाग में फिट होती चली जाएगी। जैसे ये अपना हो गया वाई एक्सिस एंड ये हो गया एक्स एक्सिस। मैं कौन सा डायग्राम बनाऊँ, सबसे पहले ये पैराबोला बना लेता हूँ इस पर। तो पैराबोला समझो कि कुछ इस प्रकार का ऐसे होके ऐसे बन जाएगा, ठीक है। थोड़ा एग्जैक्ट सिमेट्रिक नहीं लग रहा होगा लेकिन समझो कि सिमेट्रिक है। ऐसा हो गया, ये पैराबोला हो गया। और अब मैं मॉडुलस वाला भी यहाँ पर फिट कर लेता हूँ। तो मॉडुलस का डायग्राम समझो कि ऐसा हो गया, यहाँ से एक लाइन इधर निकल जाएगी और यहाँ से एक लाइन इधर की तरफ निकल जाएगी, ठीक है दोस्तों, ऐसा बन गया। अब यहाँ पर क्या बोला, find the area of the region bounded by, bounded मतलब ऐसा बंधा हुआ होना चाहिए, बीच में फंसा हुआ होना चाहिए। तो आप देखोगे कि ये वाला एरिया और ये वाला एरिया ये बाउंडेड है किस किस से, अपना ये जो ग्राफ है y बराबर मॉडुलस x से और ये जो पैराबोला है y बराबर एक्स स्क्वायर से, ठीक है दोस्तों। तो हमें यही एरिया बताना है। अब देखो दोस्तों, ये जो मॉडुलस था ना, मॉडुलस डायग्राम, मॉडुलस का डायग्राम, ये भी सिमेट्रिक है, पैराबोला है ये भी सिमेट्रिक है। तो यहाँ पर अगर ये वाला एरिया ए वन है, ये वाला एरिया अगर ए वन है और ये अगर एरिया ए टू है, ए टू, तो आप समझ सकते हो बाय सिमेट्री, बाई सिमेट्री क्या होगा, ए वन बराबर ए टू हो जाएगा, है ना। इधर की तरफ क्या है, ये ए टू, ए टू बराबर इधर की तरफ क्या है, ए वन, ए वन, दोनों बराबर होंगे बाई सिमेट्री, क्योंकि मॉडुलस भी सिमेट्रिक होता है और अपना पैराबोला वाई बराबर एक्स स्क्वायर ये भी सिमेट्रिक है। तो हमें अब ना ये वैसे तो रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड एरिया क्या है अपना, रिक्वायर्ड एरिया क्या है, रिक्वायर्ड जो मैं क्वेश्चन में बताना है, रिक्वायर्ड एरिया वो है A one plus A two, क्या है A one plus A two. लेकिन बाई सिमेट्री ए वन और ए टू तो बराबर है, तो मैं ए टू की जगह भी, ए टू की जगह भी ए वन ही लिख दूंगा, तो क्या हो जाएगा A one plus A one two A one बन जाएगा। अब हमें बस ये फोकस हो गया कि ए वन की वैल्यू कैसे निकालें, क्योंकि देखो दोस्तों आप बार बार दोनों ही निकालोगे, दोनों में इंटीग्रेशन लगाओगे तो लंबा हो जाएगा ना यार क्वेश्चन। इससे बढ़िया कि आप एक चीज़ निकालो फिर डबल कर देना ना, काम खत्म, कम मेहनत लगेगी इसमें, ट्वाइस ऑफ। अच्छा ए वन कैसे निकालेंगे, ए वन के लिए मेरे को इंटीग्रेशन लगाना पड़ेगा, है ना, ए वन के लिए मेरे को इंटीग्रेशन लगाना पड़ेगा। अब मैं अभी तक के क्वेश्चन में हर बार बोलता था ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, कई बार बोलता था दायां माइनस बायां, लेकिन इस बार उस कंसेप्ट का सही में आपको फ़ायदा मिलेगा इस बार। लेकिन जैसे हर बार तो क्या होता था कि ऊपर वाला माइनस नीचे वाला लगाता था, ऊपर वाला कुछ ना कुछ आता था और नीचे वाला एक्स एक्सिस हो, हो जाया करता था, तो वो जीरो हो जाया करता था, है ना। लेकिन यहाँ पर जीरो नहीं होगा इस बार, इस बार देखना मज़ा आएगा इसमें। लेकिन यार जैसे मैं यहाँ पर कैसे करूँगा, अगर मेरे को ये पॉइंट और ये पॉइंट मिल जाए, क्योंकि ये पॉइंट ज़रूरी है, ये पॉइंट निकालना ज़रूरी है। जब हम डेफिनेट इंटीग्रेशन लगाएंगे तो यहाँ पे एक लिमिट आएगी और एक लिमिट यहाँ पर भी आएगी। वो लिमिट क्या होगी, अपर लिमिट लोअर लिमिट क्या होगी। तो अब मैंने मन बना लिया, इसको मैं दायां माइनस बायां, है ना, दायां माइनस बाएं से भी कर सकता हूँ और इसको मैं ऊपर वाला माइनस नीचे वाले से भी कर सकता हूँ, मेरे पास चॉइस है। तो जनरली हम ऊपर वाला माइनस नीचे वाला लगते हैं, क्योंकि उस केस में फिर इंटीग्रेशन भी ना एक्स के रेस्पेक्ट में होता है, यहाँ पे डी एक्स आ जाता है। तो यहाँ पर क्या आएगा, अब मैं एक्स के रेस्पेक्ट में मैंने मन बना लिया, तो यहाँ पर क्या आएगा, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला आएगा, ठीक है। अच्छा ऊपर वाला क्या है इस बार देखो, ऊपर वाला क्या है, ये मॉडुलस है, है ना, ऊपर वाला क्या है मॉडुलस, यहाँ पे बस मैं नाम लिख रहा हूँ मॉडुलस, वैल्यू क्या आएगी वो भी रखूँगा। नीचे वाला क्या है, नीचे वाला ये अपना पैराबोला, नीचे वाला क्या है पैराबोला, ठीक है दोस्तों। अच्छा आ, सबसे पहले लिमिट्स को तो निपटाओ यार, लिमिट्स तो ऐसे ही खाली पड़ी है। लिमिट्स निपटाने के लिए देखो मैं यहाँ से लेके यहाँ से लेके एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में यहाँ से मैं पत्थर को गिराऊंगा, एक पत्थर लेके यहाँ से गिराऊंगा तो गिरता गिरता यहाँ पर एकदम 90 डिग्री यहाँ पे आके लगेगा। तो इसका मतलब इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा ना वही यहाँ पे आएगा। मेरे को यहाँ से लेके ओरिजिन से लेके यहाँ तक का इंटीग्रेशन करना है, तो ओरिजिन का तो एक्स कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा, लेकिन यहाँ का कोऑर्डिनेट क्या होगा वो निकालने के लिए मेरे को इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकालना ज़रूरी है, ठीक है। तो क्या करते हैं, यहाँ पे थोड़ा अलग से रफ में सोल्व कर लेते हैं इधर।
देखो दोस्तों, हमें चाहिए ये वाला पॉइंट और इस पॉइंट पर दो रास्ते आके मिल रहे हैं। इस पे कौन कौन से रास्ते आके मिल रहे हैं? एक तो ये मॉडुलस वाला और एक अपना ये y बराबर एक्स स्क्वायर वाला, ठीक है। अब एक काम करते हैं, हमें ऐसा पता नहीं चलेगा, हम इसके ओरिजिनल डायग्राम पर आते हैं। देखो ये इधर वाली ब्रांच है ना, राइट साइड वाली राइट साइड वाली ब्रांच, तो राइट साइड वाली ब्रांच की इक्वेशन क्या है, y बराबर x है ना, y बराबर x। और राइट साइड वाला ही पैराबोला है, तो इसकी बराबर, इसकी ब्रांच क्या है, x बराबर रूट वाई। तो ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को मैं P नाम दे देता हूँ। P पॉइंट दो चीज़ों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, एक तो मॉडुलस वाली ब्रांच है ये, और इधर वाली जो ब्रांच है उसकी इक्वेशन क्या होती है, y बराबर x, y बराबर x। एक तो ये ब्रांच है और इस P पॉइंट पर ये पैराबोला भी आके मिल रहा है, और पैराबोला की कौन सी ब्रांच है ये, राइट साइड वाली ब्रांच है ये। राइट साइड वाली ब्रांच की इक्वेशन क्या है, x बराबर रूट वाई, एक्स बराबर रूट वाई। अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को सोल्व करेंगे साइमल्टेनियसली तो मुझे P के कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे। तो क्या करूँगा, यहाँ पे y बराबर x है, y x बराबर रूट वाई है, तो x, ये x की वैल्यू उठा के यहाँ रख दूंगा, तो क्या हो जाएगा, ये y यहाँ पे आ जाएगा, y बराबर रूट वाई। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर इसका स्क्वायर कर लेते हैं, तो y स्क्वायर बराबर y हो जाएगा। इसको सोल्व करते हैं, y इधर आ जाएगा, y स्क्वायर माइनस वाई बराबर जीरो। वाई में कॉमन ले लूँगा, y कॉमन लूँगा तो क्या मिलेगा, y माइनस वन बराबर जीरो। y की वैल्यू एक तो आई जीरो और एक आई वन, तो y की वैल्यू जीरो और वन आई है। ये जीरो और वन उठाकर आप किसी भी x, y बराबर x में डाल दो, y बराबर x में, तो y बराबर जीरो उठा के यहाँ पे डालोगे तो x भी जीरो हो जाएगा, है ना, x बराबर जीरो। और वन उठाकर यहाँ पे डालोगे y की जगह तो x बराबर भी वन हो जाएगा ऐसे। तो एक तो हो गया x कोऑर्डिनेट जीरो तो y कोऑर्डिनेट जीरो, एक हो गया x कोऑर्डिनेट वन तो y कोऑर्डिनेट वन। तो देखो दोस्तों, जो जीरो जीरो है ना, ये जीरो जीरो, ये जो जीरो जीरो पॉइंट मिला, ये जीरो जीरो वाला पॉइंट तो ये वाला है, तो ये तो हम निकाल नहीं रहे, है ना, ओरिजिन आएगा यहाँ पर। और फिर है अगला ये वन और वन, वन कोमा वन, ये वाला पॉइंट हमें यहाँ पर मिल जाएगा वन कोमा वन, ठीक है। अब देखो यार, ये जो आ, इसका P का जो x कोऑर्डिनेट है ना वो वन हो गया, तो इधर भी इसके जस्ट नीचे वाला जो ये पॉइंट होगा, ये इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, वन। और क्योंकि ये एक्स एक्सिस पर है, एक्स एक्सिस पे होने की वजह से इसका वाई कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा, वन कोमा जीरो। हमें अब इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक। एक्स की वैल्यू क्या है यहाँ पे जीरो, और यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या है वन, तो जीरो से लेके वन तक मेरे को इंटीग्रेशन करना है। ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, ऊपर वाला कौन है, ये लाइन है ना, मॉडुलस वाला, तो मॉडुलस वाली ये ब्रांच, ये ब्रांच मतलब क्या है, ये y बराबर x ब्रांच है ना, ये y बराबर x, तो ऊपर वाला मतलब y बराबर x, तो x आ जाएगा क्योंकि x के रेस्पेक्ट में है ना, तो x वाली चीज़ आ जाएगी माइनस। फिर ये नीचे वाला, ये नीचे वाला मतलब क्या है, ये पैराबोला है, तो पैराबोला की इधर राइट साइड वाली ब्रांच क्या है, x बराबर रूट वाई। समझ गए ना ये मैंने कैसे निकाला था, y बराबर एक्स स्क्वायर था, मुझे चाहिए यहाँ पे क्या है, अच्छा x बराबर वाई बराबर एक्स बराबर क्या है यहाँ पे, रूट वाई है ना, लेकिन यहाँ पर जो टर्म्स आएगी वो तो x के रिस्पेक्ट में आएगी, ये तो मज़ा हो गया यहाँ पर, यहाँ पे टेंशन नहीं है। यहाँ पर हमें x की टर्म्स चाहिए, यहाँ पे क्या चाहिए हमें, टर्म्स इन x। तो जब हम x की टर्म्स यहाँ पे रखेंगे ना तो y की वैल्यू निकाल के रखेंगे। तो यहाँ पे तो क्या था, y बराबर x था, तो यहाँ पे मैंने x डाल दिया, और यहाँ पर क्या है, y बराबर तो नहीं है ना, ये तो देखो x बराबर रूट वाई है तो इसकी टेंशन नहीं है, y बराबर x है ना, y बराबर क्या है एक्स स्क्वायर, वो एक्स स्क्वायर यहाँ पर आ जाएगा। तो ऊपर कौन है, मॉडुलस, मॉडुलस मतलब y बराबर x, तो ये x मैंने यहाँ पे डाल दिया। नीचे कौन है, नीचे है ये पैराबोला, पैराबोला नीचे है, तो पैराबोला की इक्वेशन क्या है, y बराबर एक्स स्क्वायर, तो मैंने एक्स स्क्वायर यहाँ पे डाल दिया। इसको सोल्व कर लेंगे, बस इतना ही है। तो यहाँ पे twice of zero to one, अच्छा इंटीग्रेशन तो कर ही देंगे ना, इसको, इसको मत लिखो, इंटीग्रेशन तो कर ही देंगे। यहाँ पे बाहर दो है, x का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बटे दो माइनस एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब बटे तीन, इंटीग्रेशन जीरो टू वन, तो जीरो टू वन ऐसा हो गया, ठीक है। देखो दोस्तों ये जो मैं टेक्निक्स बता रहा हूँ ना, ऊपर माइनस नीचे ये सब, और यहाँ पर x की लिमिट्स, तो यहाँ पे dx आएगा और यहाँ पे टर्म्स इन x आएगी, ये हर चीज़ ना आपको समझाने के लिए, जब आप ये प्रोसेस फॉलो करोगे ना तो आप कोई गलती नहीं करने वाले। जैसे मैं यहाँ पे अभी बोलने वाला था x बराबर रूट वाई, तो मैं यहाँ पे रूट वाई डालूंगा क्या, नहीं, यहाँ पे टर्म्स इन एक्स आएगी तो हमें y की वैल्यू निकाल के डालना पड़ेगा। तो ऐसा माइंडसेट होगा ना तो आपकी कभी भी कोई दिक्कत होगी ही नहीं। इसको सोल्व कर लेते हैं, आ, ये वन डालूंगा तो क्या बन जाएगा, ये तो दो है, वन डालूंगा तो बन जाएगा वन बाई टू माइनस यहाँ पर वन बाई थ्री, क्योंकि वन का स्क्वायर वन का क्यूब कोई मतलब नहीं है, वो तो वन ही बनेगा। ये अपर लिमिट मैंने डाल दी, अब लोअर लिमिट क्या है, जीरो, जीरो यहाँ पे डालूंगा तो जीरो हो जाएगा, जीरो यहाँ पे डालूंगा तो जीरो हो जाएगा, तो माइनस जीरो ही बच गया, खत्म। इसको सोल्व कर लेते हैं तो टू, इसका एलसीएम क्या हो गया, सिक्स हो गया, ये थ्री इधर और टू इधर, तो ऊपर थ्री माइनस टू वन हो गया, ये टू इस सिक्स को काट देगा तो थ्री बच जाएगा, तो ऊपर थ्री माइनस टू वन और नीचे की तरफ सिक्स कट के थ्री बन गया। ये एरिया हो गया, इतना स्क्वायर यूनिट्स है। क्या चीज़, ये वाला, ये कंबाइंड एरिया आ गया। मैंने बस यही एरिया नहीं निकाला है, यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई भी तो चल रहा था ना, तो इन दोनों का कंबाइंड एरिया क्या है, वन बाई थ्री। अगर मैं अकेले का एरिया निकालूंगा तो अकेले का एरिया कितना आया था यहाँ पे, वन बाई सिक्स आया था, उसको मैंने दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो टोटल क्या हो गया, वन बाई थ्री बन गया। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे मैं समझाता हूँ तो टाइम लग जाता है, लेकिन जब आप खुद करोगे, मैं खुद भी करता हूँ तो फटाफट बन जाता है। मेन चीज़ है माइंडसेट डेवलप होना, तो अभी मैं वही कोशिश कर रहा हूँ। अभी हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन।
देखो दोस्तों, ये है question number ten, find the area bounded by the curve x square equal to four y and the line x equal to four y minus two. तो हमें ये कर्व है और ये लाइन है, इनके बीच में कोई एरिया फंस गया होगा, वो हमें बताना है कौन सा एरिया होगा। अगर आपको कन्फ्यूजन होता तो आप क्या करो, इन दोनों का अलग अलग डायग्राम बना लो, बाद में एक ही ग्राफ पेपर पर बना लेना। अलग अलग डायग्राम आप रफ में बना बना लो। जैसे यहाँ पे क्या एक्स स्क्वायर बराबर चार वाई, तो अगर आपको ये पता होगा कि जब x का, जैसे यहाँ पे x का स्क्वायर है ना, तो एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई, इसी टाइप का डायग्राम बनेगा, अपवर्ड पैराबोला। ठीक है, ये जो फॉर्मेट है ना, ये जो क्वेश्चन है ना, वो इस फॉर्मेट का है ये। तो अपवर्ड डायग्राम बन जाएगा और यहाँ पे ओरिजिन से ये ऊपर की तरफ बनेगा, जीरो जीरो से ऊपर। तो कैसा बन जाएगा इसका डायग्राम? इसका डायग्राम तो नॉर्मल ऐसा बन जाएगा, कुछ यू बन जाएगा। ठीक है, अच्छा इस पर आते हैं। ये क्या है, x बराबर फोर वाई माइनस टू, ये एक लाइन है, ये क्या एक लाइन है। तो लाइन में डायग्राम कैसे बनाएंगे, एक काम करो फटाफट लाइन का डायग्राम फटाफट बनाने के लिए एक, एक काम कर लिया करो ऐसे कि इसमें ना x की वैल्यू जीरो डाल दो। जब आप x की वैल्यू जीरो डालोगे तो x कोऑर्डिनेट जीरो हो गया, मतलब आप y पर कोई पॉइंट निकाल रहे हो, तो यहाँ पे जीरो डालो तो फोर वाई माइनस टू बराबर जीरो, सोल्व करेंगे तो दो इधर आ जाएगा, फिर चार उसको डिवाइड करेगा तो एक बटा दो आ जाएगा। और एक बार आप y की वैल्यू जीरो डाल दो, y कोऑर्डिनेट जीरो डाल दो, तो x बराबर zero minus two minus two आ जाएगा। ये दो पॉइंट मिल गए, minus two comma zero, minus two comma zero यहाँ पर होगा, माइनस टू कोमा जीरो, और ये zero comma half, zero comma half यहाँ पर होगा। तो इस लाइन का डायग्राम कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। अब इस लाइन को और इस ग्राफ, ये पैराबोला को, ये क्या है पैराबोला, इन दोनों ग्राफ्स को हम एक ही एक्स एक्सिस वाई एक्सिस वाले सेटअप पर बनाएंगे और फिर देखेंगे कि ये कौन सा एरिया बाउंड कर रहे हैं, है ना। तो ऐसे मैं बना लेता हूँ अपना वाई एक्सिस, ऐसे हो गया एक्स एक्सिस, ये एक्स, ये वाई हो गया। अब इसके बाद में मैं ये जो लाइन है ना, ये वाली लाइन, ये फिट कर लेता हूँ यहाँ पर। अच्छा, लाइन से पहले ये पैराबोला बना लेते हैं, वो ज़्यादा ठीक रहेगा। पैराबोला को मैं यहाँ पर फिट कर लेता हूँ, ऐसा कुछ बन गया पैराबोला। ठीक है, अब इस लाइन को फिट कर लेता हूँ तो लाइन देखो ऐसे जाएगी एज यूजुअल, बस आप खींच दो ऐसे लाइन, बाद में देख लेंगे पॉइंट वगैरह क्या होंगे। ऐसे लाइन बन गई। अब इस लाइन और इस पैराबोला के बीच में ये वाला एरिया फंस गया, ये एरिया है ना दोस्तों। अब यहाँ पर क्या करें, हमें ये एरिया निकालना है। देखो यार, अब इसके निकालने के दो तरीके अगर आप लगाओगे कि मैं दायां माइनस बायां, तो एक प्रॉब्लम हो जाएगी। जब आप इधर देखो कि दायां वाला ये है ना, ये वाला, तो यार इधर भी दायां ये है, थोड़े से पोर्शन के लिए दायां वापस ये पैराबोला ही है। तो कई बार क्या होता है कि हम दायां माइनस बायां नहीं लगाते, ठीक है। कई बार एक ही तरीका काम करता है, अपर माइनस लोअर या ऊपर वाला माइनस नीचे वाला। कई बार ऊपर वाला माइनस नीचे वाला नहीं लगता तो हम फिर दायां माइनस बायां लगाते हैं। वो कैसे डिसाइड करते हैं, यहाँ पर ऐसे देख लेते हैं कि अगर मैं दायां माइनस बायां लगाऊंगा तो सेम कर्व नहीं आना चाहिए। जैसे यहाँ पे क्या है, अगर मैं यहाँ पे दायां माइनस बायां लगाऊंगा तो देखो ये ये पोर्शन है ना, ये ये लेफ्ट साइड में भी है और ये पैराबोला का ही पार्ट राइट साइड में भी है, तो पैराबोला माइनस पैराबोला नहीं करूँगा। इस बेट इस केस में क्या करूँगा मैं, ऊपर वाला मतलब ये लाइन ये ऊपर है, है ना। ये लाइन क्या है, ये ऊपर है, और ये जो अपना पैराबोला है ये नीचे की तरफ है। तो इस बार मैं क्या लगाऊंगा, अपर माइनस लोअर। और जब भी मैं ऊपर वाला माइनस नीचे वाला लगाऊंगा तब मेरे को लिमिट्स रखनी पड़ेगी, ये एक्स एक्सिस की लिमिट्स, मतलब एक्स एक्सिस के अलोंग मेरे को लिमिट्स लेनी पड़ेगी, लोअर लिमिट से लेके अपर लिमिट तक। ये लोअर लिमिट, ये अपर लिमिट। अब हमें ये पॉइंट्स निकालने भी पड़ेंगे फिर, क्योंकि अगर मेरे को ये पॉइंट P और ये पॉइंट Q मिल जाएंगे तो इन्हीं का एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ पर, इसका एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ पर मिल जाएगा हमें, तो वो लिमिट्स भी हमें मिल जाएगी। अच्छा, पॉइंट P और पॉइंट Q कैसे मिलेंगे, वो तो देखो पॉइंट P और पॉइंट Q क्या है, इस लाइन का और इस पैराबोला के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, four P and Q। P और Q किस किस के इंटरसेक्शन है, लाइन के और पैराबोला के। लाइन की इक्वेशन क्या है, x बराबर फोर वाई माइनस टू, है ना। तो वैसे यहाँ से ना x बराबर ये क्या है, x बराबर फोर वाई माइनस टू। हमें x कोऑर्डिनेट चाहिए, y आए ना आए कोई दिक्कत नहीं है, मुझे यहाँ पे x बराबर ये कौन सा है और x बराबर ये कौन सा है ये बताना है। तो यहाँ से मैं ना y की वैल्यू निकाल लेता हूँ। y की वैल्यू क्या है, इनको इधर भेज दो, तो क्या हो जाएगा, दो इधर आ गया तो x प्लस टू हो जाएगा, फिर ये चार है वो डिवाइड में आ जाएगा, बटा चार हो जाएगा। ठीक है, ये मिल गया हमें। तो ये अभी उसके अंदर पुट करूँगा। अच्छा, ये तो लाइन है, अब पैराबोला भी तो मिल रहा है ना पी और क्यू पर, तो पैराबोला की इक्वेशन क्या है वो भी लिख लेता हूँ। पैराबोला है x square equal to four y. तो मैं क्या करूँगा, इन दोनों इक्वेशन को सोल्व करूँगा, ये वाई की वैल्यू उठाकर यहाँ पे डाल दूंगा, तो क्या मिल जाएगा x square equal to four y. Y की जगह क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा एक्स प्लस दो बटा चार। ठीक है, चार से चार कट जाएगा। इक्वेशन को सोल्व करते हैं, सोल्व करने से मेरे को एक्स की वैल्यू मिलेगी, एक्स की वैल्यू यही है, पी और क्यू निकाल लेना, उनके एक्स कोऑर्डिनेट मिल जाएंगे हमें। तो एक्स स्क्वायर उधर बचा एक्स प्लस टू, वो इधर आ जाएगा, तो माइनस एक्स माइनस टू बराबर जीरो हो जाएगा। सोल्व करते हैं तो x square minus two x plus x minus two, by splitting middle term मैंने एक्स के दो टुकड़े कर लिए ऐसे। अब इसमें कॉमन ले लूँगा, इसमें कॉमन ले लूँगा, तो x x minus two plus one x minus two बराबर जीरो। तो इनमें क्या कॉमन आ गया, x minus two x minus two common आ गया, यहाँ पे क्या बच गया एक्स, यहाँ पे क्या बच गया वन बराबर जीरो। तो यहाँ से क्या मिला एक्स बराबर दो, यहाँ से क्या मिला एक्स बराबर माइनस वन। कौन यहाँ पे पी और क्यू पॉइंट है ना, कौन माइनस वन रखेगा, तो देखो एक्स कोऑर्डिनेट माइनस वन, ये तो पी का ही हो सकता है लेफ्ट साइड वाले का, तो ये क्या हो जाएगा माइनस वन। एक्स बराबर टू, ये तो पॉजिटिव है, पॉजिटिव एक्स कोऑर्डिनेट क्यू का हो सकता है, तो ये टू रख लेगा। ठीक है, तो एक्स बराबर माइनस वन और टू आया, तो पी हो गया माइनस वन लेके एक्स कोऑर्डिनेट तैयार, और क्यू का एक्स कोऑर्डिनेट दो हो जाएगा। वाई कोऑर्डिनेट निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम ये रिक्वायर्ड एरिया निकाल सकते हैं, तो अपना रिक्वायर्ड एरिया, जो ये शेडेड एरिया ना, ये क्या होगा, लिमिट्स लगाऊंगा। अब देखो मैं ऊपर वाला माइनस नीचे वाला लगा रहा हूँ, तो लिमिट्स मेरी एक्स वाली ही आएगी। यहाँ पे क्या जाएगा, माइनस वन से लेके दो तक, माइनस वन से दो, एक्स वाली लिमिट्स आ जाएगी। तो फिर मैं इंटीग्रेशन भी किसके रेस्पेक्ट में करूँगा, एक्स के रेस्पेक्ट में ही करूँगा, डी एक्स लगा दिया। यहाँ पर क्या आएगा, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, ऊपर क्या है लाइन, लाइन। अब देखो एक्स के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे टर्म्स जो आएगी ना वो एक्स की ही टर्म्स आएगी, तो लाइन में से मैं एक्स वाली टर्म्स उठा के यहाँ पे डालूंगा, ठीक है, एक्स वाली टर्म्स। अगर मैं एज इट इज़ जैसे एक्स बराबर फोर वाई माइनस टू है तो फोर वाई माइनस टू थोड़ी डालूंगा यार यहाँ पर, वो तो वाई की टर्म्स हो जाएगी। ये सिंपल सा एक्स ये थोड़ी डालूंगा यहाँ पर, मेरे को चाहिए एक्स वाली टर्म्स। एक्स वाली टर्म्स के लिए जैसे मैंने यहाँ पे लिख रखा है एक्स बराबर फोर वाई माइनस टू, यहाँ से मैंने वाई निकाल लिया, तो वाई की वैल्यू निकालूंगा तो मेरे को एक्स की टर्म्स मिल, एक्स की टर्म्स मिल जाएगी मेरे को। तो ये डालूंगा मैं यहाँ पे क्या, एक्स प्लस दो बटा चार, ये क्या आ गई, लाइन आ गई, लाइन क्योंकि ये ऊपर वाली है, ऊपर वाला ग्राफ क्या है, लाइन का है। माइनस यहाँ क्या आएगा, अब नीचे कौन है, नीचे है पैराबोला, तो यहाँ पर अब क्या आएगा, पैराबोला आएगा। पैराबोला क्यों आएगा, क्योंकि पैराबोला नीचे वाला है, तो ये नीचे वाला ना इसलिए आएगा। अच्छा पैराबोला का यहाँ पर क्या आएगा, पैराबोला की इक्वेशन कहाँ है, ये एक्स, एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, यहाँ पे लिखे ना एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, तो पैराबोला है एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई। मुझे ये वाला पार्ट चाहिए। अब यहाँ पे एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर रहा हूँ तो मेरे को एक्स की टर्म्स चाहिए, क्योंकि एक्स की टर्म्स का ही मैं एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर सकता हूँ। तो एक्स की टर्म्स कैसे मिलेगी, जब मैं वाई की वैल्यू निकालूंगा। वाई की वैल्यू कैसे आएगी, वाई की वैल्यू ये चार इधर आ जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बटे चार बराबर वाई आ गया। तो वाई की वैल्यू क्या आ गई इन टर्म्स ऑफ एक्स, वो क्या है एक्स स्क्वायर बटे चार, तो यहाँ पे मैं रख दूंगा एक्स स्क्वायर बटे चार। ठीक है दोस्तों, अब इसको सोल्व करें। देखो नीचे से ये चार और ये चार कॉमन ले लेता हूँ, बाहर निकाल लेता हूँ, है ना। तो क्या बन जाएगा, रिक्वायर्ड एरिया बराबर ये वन बाई फोर तो बाहर आ गया, इंटीग्रेशन क्या बचा अंदर, माइनस एक से लेके दो तक, यहाँ पे बच गया एक्स प्लस टू माइनस ये x square, x square dot d x. ठीक है दोस्तों, ये एक्स स्क्वायर है, लग नहीं रहा होगा थोड़ा, ये थोड़ा काटा पीटी हो गई। अच्छा अब इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं वन बाई फोर, इसको एक्स का इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर बटे दो, टू का two x minus x square का माइनस एक्स क्यूब बटे तीन हो गया। लिमिट्स क्या, माइनस एक से दो, माइनस एक से दो ये होगा। इनको सोल्व करना है अभी हमें, तो वन बाई फोर ये अपर लिमिट डालूंगा दो, तो देखो दो का स्क्वायर बटे दो मतलब चार बटे दो, दो हो जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा, माइनस दो का क्यूब आठ, आठ बटे तीन, माइनस आठ बटे तीन, ये मैंने रखी अपर लिमिट। अब लगाऊंगा माइनस, अब डालूंगा मैं लोअर लिमिट, तो माइनस वन जब मैं यहाँ पे रखूँगा तो माइनस एक का स्क्वायर बटे दो क्या हो जाएगा, एक बटे दो हो जाएगा। और बाहर क्योंकि हम जो लोअर लिमिट जब मैं डालूंगा उसके बाहर माइनस तो लगेगा ही लगेगा, तो माइनस मैं एक साथ ही लगा देता हूँ, ठीक है, वो साइन भी चेंज मैं साथ के साथ कर रहा हूँ। माइनस वन मैंने यहाँ पे डाला, माइनस वन का स्क्वायर बटे दो तो एक बटे दो, और ये लोअर लिमिट की वजह से माइनस, तो एक बटे दो माइनस का आ गया। फिर ये माइनस वन में उठा के यहाँ पे डालूंगा तो two into minus one minus two, और लोअर लिमिट की वजह से माइनस एक और आएगा तो माइनस टू और माइनस क्या बन जाएगा, प्लस का टू हो जाएगा। फिर माइनस उठा के मैं यहाँ पे डालूंगा तो माइनस एक का क्यूब माइनस एक बटा तीन, वो माइनस एक बटा तीन और ये वाला माइनस पहले से ही क्वेश्चन में तो प्लस का एक बटा तीन हो जाएगा, प्लस का एक बटा तीन, और जब हम लोअर लिमिट लगाते हैं तो माइनस लगाते हैं ना लोअर लिमिट के आगे, तो प्लस के एक बटा तीन का माइनस का एक बटा तीन अगेन बन जाएगा। क्या क्या हुआ, इसकी जगह क्या हुआ, एक माइनस तो ये है, एक माइनस ये लिमिट वाला, ठीक है, माइनस एक, और वो अपर माइनस लोअर लगाते तो वो माइनस लोअर वाला माइनस, तो तीन माइनस हो गए, एक दो और वो माइनस वाला लोअर, तो ओवरऑल तीन माइनस एक माइनस बन गया। तो one by four, one by four, यहाँ पर क्या क्या बच रहा है, दो और दो चार, चार और चार आठ, तो आठ हो गया, ये माइनस का एक बटा दो और माइनस का आठ बटा तीन और माइनस का एक बटा तीन, माइनस का नौ बटा तीन, वो माइनस का तीन हो जाएगा, नौ बटा तीन तीन हो गया ना। तो इसको सोल्व करें तो हमें क्या मिलेगा, देखो यार अंदर की तरफ एलसीएम ले गया, अच्छा वैसे आठ माइनस तीन के तो एक पाँच हो जाएगा, तो पाँच और ये अंदर है माइनस एक बटा दो, ये रफ में कर लेता हूँ तो कितना हो गया, पाँच दूनी दस, दस माइनस एक नौ हो गया, नौ बटे दो, अंदर क्या बचा, बाहर तो है वन बाई फोर, अंदर मैंने सोल्व कर लिया तो बच गया नौ बटे दो हो गया, तो नौ तो ऊपर और नीचे चार दूनी आठ हो जाएगा, ठीक है ना। कैसे किया मैंने, अंदर वाले को सोल्व किया, एलसीएम लेके आप आराम से कर लेना, मैंने फास्ट कर दिया। क्या हो जाएगा नाइन बाई टू और बाहर वन बाई फोर है तो मल्टीप्लाई होकर नाइन बाई एट बन गया, ये अपना इतना स्क्वायर यूनिट्स एरिया आ गया, ठीक है दोस्तों। इस बार कैसे किया हमने, अपर माइनस लोअर, पहले ग्राफ बना लिया, दोनों का अलग अलग बनाया, फिर पता चल गया कि भाई क्या क्या हो रहा है यहाँ पर, अपर माइनस लोअर, और यहाँ पे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी निकाल लिए, क्योंकि अपर माइनस लोअर लगाऊंगा तो मेरे को एक्स वाली लिमिट्स चाहिए, मैं यहाँ पे दायां माइनस बायां नहीं लगाऊंगा, ठीक है, उसमें कई सारे लफड़े हैं। तो ये बन गया अपना आंसर नाइन बाई एट। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो दोस्तों ये अपने सामने question number eleven, find the area of the region bounded by the curve, curve ये पैराबोला है y square equal to four x and the line x equal to three. इन दोनों का डायग्राम बनाते हैं, अब एक पर ही बना लेते हैं क्योंकि ये सब कुछ आसान आसान चीज़ें हैं। देखो आंसर क्या बनेगा, ये बनाया मैंने वाई एक्सिस, ये हो गया अपना एक्स एक्सिस, ठीक है। तो अब यहाँ पे x बराबर तीन, पहले ये बना लेते हैं y square equal to four x. तो देखोगे वाई स्क्वायर है ना, वाई स्क्वायर वाली जो चीज़ है वो जो पैराबोला होता है वो दाईं तरफ खुला हुआ रहता है, राइट साइड, राइट वर्ड पैराबोला होता है, क्या होता है राइट वर्ड, जैसे अपवर्ड होता है ना वैसे राइट वर्ड। तो y square equal to four x कुछ इस प्रकार हो जाएगा ऐसे। ये y square equal to four x हो गया, लिख देता हूँ y square equal to four x. अच्छा, अब x बराबर तीन है, अब x बराबर तीन ना वर्टिकल लाइन होती है, x बराबर कांस्टेंट वर्टिकल लाइन, तो x बराबर तीन समझो कि यहाँ पर बन गई x इक्वल टू थ्री। अब क्या बोला है, रीजन बाउंडेड बाई दिस, तो इन दोनों से ना ये वाला, ये कंप्लीट एरिया, ये और ये, ये पूरा एरिया बाउंड हो गया, हमें ये वाला पूरा एरिया निकालना है। तो हम क्या करेंगे, देखो ये डायग्राम ना ये सिमेट्रिक है, है ना, सिमेट्रिक अबाउट, किसके अबाउट सिमेट्रिक है, ये बीच में क्या आ गया, एक्स एक्सिस आ गया, सिमेट्रिक अबाउट एक्स एक्सिस। इसका मतलब क्या है, जितना एरिया ऊपर होगा ना उतना ही एरिया नीचे भी होगा। तो हम इस चीज़ का फ़ायदा उठाएंगे उठाएंगे ये ऊपर वाला एरिया हम निकाल लेंगे, उसके बाद में नीचे वाला एरिया निकालने की ज़रूरत नहीं है। समझो कि ये एरिया ए वन है, तो ये नीचे वाला एरिया भी क्या होगा, ए वन ही होगा। तो अपना जो रिक्वायर्ड एरिया है ना, रिक्वायर्ड एरिया वो क्या है, ए वन और ए वन दोनों, मतलब ट्वाइस ऑफ ए वन है। अब अपना जो फोकस है ना वो दोनों एरिया निकालने में नहीं होगा। अब हम अगर ये ऊपर वाला ए वन है ये निकाल लेना तो अपना काम बन जाएगा, उसका डबल कर देंगे तो ये पूरा एरिया मिल जाएगा। अब ये ए वन कैसे निकालेंगे, तो जो टू है ना टू वो तो मैं लगा लेता हूँ अलग, और जो ए वन निकालने के लिए मैं लगा देता हूँ इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन में अब लिमिट्स आएगी। अब मैं मेरे लिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल ये है कि मैं ऊपर वाला माइनस नीचे वाला लगा दूँ। ऊपर वाला कौन है, पैराबोला है ना। जब मैं ऊपर वाला माइनस नीचे वाला लगाऊंगा तो लिमिट्स मैं एक्स वाली रखूँगा, यहाँ से लेके यहाँ तक के लिमिट्स। तो ये एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, यहाँ पे एक्स बराबर जीरो है और यहाँ पर क्या होगा, एक्स बराबर, देखो एक्स बराबर तीन है ना, तो तीन कोमा जीरो से गुजरेगा, तो यहाँ पे एक्स बराबर तीन हो जाएगा। तो लिमिट क्या हो जाएगी, एक्स बराबर जीरो से लेके एक्स बराबर तीन तक। मैंने एक्स की लिमिट डाली है तो यहाँ पे जो इंटीग्रेशन होगा वो भी एक्स के रेस्पेक्ट में ही होगा, ठीक है। अब मेरे को क्या लगाना है, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला। तो ऊपर कौन है, ऊपर ये है, ऊपर क्या है पैराबोला, ठीक है, ऊपर क्या है पैराबोला, और नीचे क्या है ये अपना एक्स एक्सिस है। तो देखो यार ऊपर पैराबोला तो है, इंटीग्रेशन एक्स के रिस्पेक्ट में हो रहा है, तो यहाँ पे एक्स की टर्म्स आएगी। तो मैं ऊपर वाला मतलब क्या है पैराबोला ना, पैराबोला में से एक्स की टर्म्स निकालूंगा। यहाँ पर पैराबोला की इक्वेशन क्या है, y square equal to four x, इसको मैं सोल्व करूँगा क्योंकि एक्स की टर्म्स मतलब यहाँ पे फोर एक्स है ना, बस यही नहीं आएगा। एक्स की टर्म सबसे बढ़िया कब मिलती है, जब वाई अकेला हो। यहाँ पे क्या है वाई स्क्वायर है, आप वाई को अकेला करो, ये जो स्क्वायर है ना उधर भेज दो, तो क्या हो जाएगा प्लस माइनस अंडर रूट चार एक्स, तो बन जाएगा प्लस माइनस चार का अंडर रूट दो हो जाएगा और रूट एक्स का रूट एक्स, ऐसा बन गया। अब यहाँ पे प्लस और माइनस का क्या मतलब है, y की वैल्यू प्लस कब होती है, ऊपर है ना, ऊपर की तरफ जो भी पोर्शन होगा y बराबर प्लस का होगा, और y बराबर माइनस कब होता है, नीचे वाला। तो ये जो ये जो पैराबोला ना इसकी दो ब्रांचेज है, ये ऊपर वाली ब्रांच, इसके लिए हम y बराबर क्या लेंगे, प्लस वाला, टू रूट एक्स, और इस पैराबोला की ऊपर वाली ब्रांच ये है, नीचे वाली ब्रांच ये हो जाएगी y बराबर टू रूट एक्स और वो भी माइनस का, माइनस टू रूट एक्स, ठीक है। अभी मैं इस बार बार इस पर मैं ये रेड पेन फेर रहा हूँ यहाँ पर, ये तो इसका मतलब ये ऊपर वाली ब्रांच है, तो ऊपर वाला मतलब क्या है, पैराबोला, तो पैराबोला की ऊपर वाली ब्रांच आ जाएगी। क्या उसकी इक्वेशन पैराबोला से निकाला था मैंने, y बराबर टू रूट एक्स, एक्स की टर्म्स आनी चाहिए तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू रूट एक्स आ जाएगा, माइनस नीचे वाला, नीचे वाला तो ये है कौन, एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस क्या होता है, y बराबर जीरो, तो ये जीरो आ जाएगा। जैसे मैंने यहाँ से y बराबर टू रूट एक्स है ना, वो रखा यहाँ पे टू रूट एक्स, वैसे यहाँ पे y बराबर जीरो है ना, तो मैं यहाँ पे जीरो रखूँगा। वैसे जीरो लिखो मत लिखो कोई मतलब नहीं है, बस यहीं तक थी अपना मेन काम। अब तो बस क्वेश्चन एकदम एकदम मक्खन की तरह हो जाएगा। ये टू है, ये जो अंदर वाला टू है इसको भी आप बाहर निकाल लो, तो टू इंटू टू क्या आ जाएगा, फोर बाहर, अंदर की तरफ है जीरो से लेके तीन तक, यहाँ पे रूट एक्स का इंटीग्रेशन माइनस जीरो का कोई मतलब है नहीं, डी एक्स। तो फोर रूट एक्स का मैंने इंटीग्रेशन बोला था, याद रखना जुबान पर होना चाहिए। रूट एक्स का क्या होता है, टू बाई थ्री एक्स की पावर थ्री बाई टू। देखो टू बाई थ्री फिर भी ये एक और कॉन्स्टेंट आ गया, इसको भी बाहर निकाल लो। लिमिट्स क्या है, जीरो से लेके तीन तक, तो मैं ये जो वेरिएबल है ना जीरो से तीन, इसी पे लिमिट्स लगा देता हूँ। इस इंटीग्रेशन से टू बाई थ्री मिला, उसको भी मैंने बाहर निकाल लिया। ये बाहर इकट्ठा होके क्या हो गया, आ ये चार और दो मल्टीप्लाई आठ हो गया, डिवाइड बाई तीन हो गया। अंदर की तरफ मैं तीन डालूंगा तो क्या मिल जाएगा मेरे को, ये मिल जाएगा थ्री की power three by two minus zero डालूंगा तो जीरो की पावर थ्री बाई टू जीरो हो जाएगा। इसको सोल्व करना है तो एट बाई थ्री इंटू ऊपर है थ्री की पावर थ्री बाई टू। देखो दोस्तों थ्री की पावर थ्री बाई टू को आप one plus one by two लिख लो, है ना। ये क्या है, थ्री बाई टू क्या होता है, डेढ़ होता है, मतलब डेढ़ मतलब क्या, वन पॉइंट फाइव। तो उसको मैंने वन अलग कर लिया और पॉइंट फाइव मतलब आधा अलग कर लिया। इसको सोल्व करोगे तो क्या मिलेगा, देखो eight by three into three की पावर वन अलग और थ्री की पावर वन बाई टू अलग, तो थ्री से थ्री कट जाएगा, है ना। और यहाँ पे क्या बच गया आठ, और थ्री की पावर वन बाई टू क्या होता है, अंडर रूट थ्री, ऐसा मिल गया हमें। तो ये तो काफ़ी आसान था। यहाँ पर मैंने रिक्वायर्ड एरिया जो था ना पहले से डबल करके चल रहा था, तो इसका ये जो आंसर मिला इसका डबल करने की कोशिश मत करना, ठीक है, कि आप सोचो कि यार इसका किया तो अब इसका डबल करें, नहीं, डबल मैंने कर दिया ना स्टार्टिंग में टू इंटू ए वन, तो आपको फिर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो कैसे किया, हमें ये पूरा एरिया चाहिए था, ये वाला, मतलब A one plus A one, two A one चाहिए था, तो टू ए वन तो अलग हो गया। अब ए वन पर फोकस किया, मतलब ये निकाल लूँ या फिर ये निकालूँ, बात तो एक ही है, तो मैंने ऊपर वाला निकाल लिया, चीज़ें ज़्यादा आसान रहती है, पॉजिटिव रहती है ऊपर की तरफ। तो ये निकाला तो मैंने कैसे किया, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, तो लिमिट कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेके तीन तक, सारी कहानी इन दोनों लाइंस के भी बीच में ही पूरी होगी, जीरो से लेके तीन तक, तो जीरो से लेके तीन तक। ये मैंने एक्स की लिमिट्स डाली है तो इंटीग्रेशन भी एक्स के रिस्पेक्ट में होगा। और फिर क्या लगाऊंगा मैं, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, ये पैराबोला, ऊपर वाला क्या है, ये पैराबोला है, तो पैराबोला ये y square equal to four x को में से मैंने y की वैल्यू निकाल ली टू रूट एक्स, वो मैंने यहाँ पे डाल दी ऊपर वाले की तरह, माइनस जीरो आ गया। जीरो तो मतलब ये एक्स एक्सिस खुद है ही ना, वाई बराबर जीरो, वो जीरो आ गया। फिर बाद में इंटीग्रेशन है। तो ये था अपना क्वेश्चन नंबर इलेवन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखो दोस्तों, ये है अपना question number twelve, area bounded by, यहाँ पे लाइंग आएगा, एरिया लाइंग, ठीक है, ये मैंने अभी भी यार गलत लिख लिया। Area lying in the first quadrant and bounded by the circle, एक सर्कल दे रखा है एंड लाइंस दे रखी है एक्स बराबर जीरो एंड एक्स बराबर टू इज, यहाँ पे चार ऑप्शन दे रखे हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है, pi, pi by two, pi by three, pi by four. ऐसे क्वेश्चन में आप मतलब मज़ा कर सकते हो ऐसे क्वेश्चन में। देखो कैसे, पहले थोड़ा समझो इस चीज़ को, फिर बाद में शॉर्ट ट्रिक लगा सकते हो, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है इसलिए। यहाँ पर देखो डायग्राम बनाते हैं, ये सर्कल है x square plus y square बराबर चार, इसका जो सेंटर होगा वो क्या होगा, जीरो कॉमा जीरो। जो ऐसा स्टैंडर्ड फॉर्म होती है ना, x square y square, direct centre zero. Radius क्या होती है, यहाँ पे जो चार है ना, चार, इसका अंडरूट ले लो, तो चार का अंडरूट क्या हो जाएगा दो, क्योंकि यहाँ पे रेडियस का स्क्वायर आता है, ये रेडियस का स्क्वायर है चार, तो रेडियस हो जाएगी दो, ठीक है। तो अब इसका डायग्राम कैसा बनेगा, ऐसे बन गया एक वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, और ऐसा बन जाएगा ये सर्कल। सर्कल का चूँकि सेंटर में कहाँ बनाना, जीरो जीरो पर, तो सेंटर यहाँ पर हो गया। रेडियस क्या है दो, तो देखो रेडियस दो, तो ये इधर दो तक जाएगा, इधर भी दो तक, इधर भी दो तक और इधर भी दो तक जाएगा। तो इधर जब ये टू तक जाएगा तो ये पॉइंट हो जाएगा टू कोमा जीरो, इधर ये पॉइंट क्या हो जाएगा जीरो कोमा टू, ये फिर minus two comma zero, zero comma minus two ऐसे मिल जाएंगे, ठीक है। ये सर्कल तो हमने बना लिया, ये ओरिजिन हो गया। फिर क्या बोला है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, मतलब ये फर्स्ट क्वाड्रेंट का देखना है, प्लस लाइंस क्या है, एक्स बराबर जीरो। देखो एक्स बराबर जीरो, एक्स बराबर जीरो, ये एक्स बराबर कांस्टेंट है, ये भी एक्स बराबर कांस्टेंट, ये भी, इसका मतलब ये वर्टिकल लाइंस बनेगी, ऐसे खड़ी लाइंस बनेगी ऐसे। एक्स बराबर जीरो मतलब ये लाइन जो अपना वाई एक्सिस होता है ना, यही एक्स बराबर जीरो। एक्स बराबर दो, तो ये एक्स बराबर दो मतलब एक्स बराबर दो कोऑर्डिनेट जो होता है ना, वहाँ से बन जाएगी वर्टिकल लाइन, होगी तो वर्टिकल लाइन ही, दो से गुजरेगी क्योंकि यहाँ पे एक्स बराबर दो दे रखा है, तो ये यहाँ से गुजरेगी, ठीक है दोस्तों। अब क्या बोला है, अब देखो सारी चीज़ें मैंने बना ली है। Area lying in the first quadrant, पहली बात फर्स्ट क्वाड्रेंट में होना चाहिए, मतलब इसके इधर इधर ही होना चाहिए, इधर इस साइड ही होना चाहिए। फिर सर्कल दे रखा है तो सर्कल का पार्ट है, लाइन एक्स बराबर जीरो और ये एक्स बराबर दो ये है। इसका मतलब कौन सा एरिया की बात करने जा रहा है, वो ये वाला एरिया है। अब देखो दोस्तों इसके अंदर आप शॉर्टकट लगा सकते हो, ये ऐसा इंटीग्रेशन तो करें, इंटीग्रेशन से तो करेंगे ही करेंगे, लेकिन यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और आपकी एग्जाम में आ जाए तो आप क्या कर सकते हो, इस पूरे सर्कल का एरिया क्या होता है, फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, है ना। और रेडियस इतनी, यहाँ पे क्या है, रेडियस दो है, तो क्या हो जाएगा पाई इंटू दो का स्क्वायर, मतलब चार इंटू पाई, ये चार पाई बन गया, ठीक है। अब ये इस पूरे का एरिया है फोर पाई, आपको निकालना बस इस क्वाड्रेंट का, तो ये एक चौथाई हो गया ना, वन फोर्थ हो गया, तो इसमें चार से डिवाइड कर देंगे, चार से चार कट जाएगा, क्या बच जाएगा पाई। तो आंसर क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन ए सही हो जाएगा। लेकिन हमें इसको क्या करना है, इंटीग्रेशन से करना है, तो इंटीग्रेशन से कर देते हैं। ये अपना रिक्वायर्ड एरिया है, रिक्वायर्ड एरिया कैसे निकालेंगे, इंटीग्रेशन। अब मैं इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा क्योंकि इसमें सीधा सीधा सा फंडा है, ये वाला एरिया में निकालना है, तो ये रहा मेरे पास ऊपर वाला माइनस ये रहा पे नीचे वाला, तो ऊपर वाला यहाँ से लेके यहाँ तक जा रहा है, तो एक्स कोऑर्डिनेट देख लो ना, जब आप ये पोर्शन देख रहे हो तो एक्स कोऑर्डिनेट जीरो से लेके एक्स कोऑर्डिनेट टू तक जा रहा है, तो लिमिट क्या होगी, जीरो से लेके दो तक। ये मैंने अच्छा इसको मैं चाहूँ तो राइट वाला माइनस लेफ्ट वाला भी कर सकता हूँ, लेकिन ज़्यादा फ़ायदा या फिर ज़्यादा पॉपुलर यही है, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला और एक्स की लिमिट्स। तो एक्स की लिमिट्स जीरो से लेके एक्स बराबर दो तक, तो यहाँ पे जो इंटीग्रेशन आएगा वो डी एक्स लगेगा, उसका एक्स के रेस्पेक्ट में होगा। अंदर क्या आएगा, देखो ऊपर, ऊपर की तरफ कौन है, सर्कल, और नीचे की तरफ कौन है अपना एक्स एक्सिस। एक्स एक्सिस मतलब क्या, वाई बराबर जीरो। तो यहाँ पर क्या लिखूंगा मैं, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, तो नीचे वाला तो ये हो गया अपना एक्स एक्सिस हो गया, मतलब वाई बराबर जीरो, तो यहाँ पे माइनस जीरो आ जाएगा। ऊपर वाला क्या आएगा, ऊपर आएगा अपना सर्कल। अब देखो एक्स के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे ऊपर वाला जो मतलब सर्कल है ना, सर्कल उसकी एक्स वाली टर्म्स आएगी, मतलब टर्म्स इन एक्स आएगी, ठीक है। अब वो निकालने के लिए हमें यहाँ पे थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, हमें वाई की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। देखो क्या है, x square plus y square बराबर चार है, यहाँ से आप वाई की वैल्यू निकालो, मतलब सर्कल की इक्वेशन ये भी है और जब अभी मॉडिफाई करेंगे ना वो भी सर्कल की इक्वेशन ही होगी, लेकिन हमें ओनली एक्स में टर्म्स चाहिए, तो आप वाई की वैल्यू निकाल लो, क्योंकि वाई की वैल्यू में ओनली एक्स की टर्म्स आती है। वाई स्क्वायर बराबर ये उधर चला गया, चार माइनस एक्स स्क्वायर। अब वाई की वैल्यू निकालो, वाई स्क्वायर भी नहीं रहना चाहिए, वाई रहना चाहिए। वाई बराबर क्या हो जाएगा, under root of four minus x square, और यहाँ पे प्लस माइनस लगाना मत भूलना। देखो दोस्तों वाई की वैल्यू प्लस, वाई की वैल्यू प्लस कब होती है, ये एक्स एक्सिस ये वाई एक्सिस, ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ वाई क्या होता है, पॉजिटिव होता है, और नीचे की तरफ वाई क्या होता है, नेगेटिव होता है। अभी अपना काम कौन सा पोर्शन निकालने का, ये पोर्शन, ये ये ऊपर है या नीचे है, ऊपर ही तो है ना, तो ऊपर की तरफ सर्कल की इक्वेशन में कौन सी प्रीफर करूंगा यहाँ पर, वैसे कंबाइंड इक्वेशन तो ये है, ये इक्वेशन तो पूरे सर्कल को ही रिप्रेजेंट करती है, लेकिन अगर मैं ये ऊपर वाला पोर्शन चाहूँ तो मेरे को यहाँ पे प्लस वाला लेना पड़ेगा, ठीक है। वाई बराबर प्लस का under root four minus x square, तो क्या हो जाएगा, वाई बराबर प्लस का under root four minus x square, ठीक है। तो ऊपर वाला ये हो गया, मतलब सर्कल हो गया, सर्कल ऊपर वाला मतलब एक्स में टर्म्स क्या है, फोर माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्या आ जाएगा under root four minus x square, ठीक है। मेन चीज़ हो चुका है यहाँ पर। अब बस ये जो रिक्वायर्ड एरिया ये इसको सोल्व करेंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। इसी चीज़ को मैं अगले पेज पे लिखता हूँ और फिर कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे तो जगह खत्म हो गई।
देखो दोस्तों ये मैंने लिख लिया है रिक्वायर्ड एरिया बराबर जीरो से लेके दो तक। यहाँ पे under root four minus x square minus zero था, वो मैंने लिखा नहीं क्योंकि उसका कोई मतलब रहा नहीं फिर। अब इसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा और ये इसका इंटीग्रेशन का फॉर्मूला ये होता है, थोड़ा बड़ा है लेकिन ये एकमात्र यही फॉर्मूला जो कि इस चैप्टर में लगता है बड़ा फॉर्मूलों में, है ना। तो ये मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। देखो ए स्क्वायर का काम कौन कर रहा है, चार, है ना। ए स्क्वायर की जगह क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा, इधर भी, यहाँ पर भी चार आ जाएगा, यहाँ पर भी चार आ जाएगा। और जैसे यहाँ पे एक्स बाई ए है, sine inverse x by a, तो ए की जगह मैं क्या रख दूंगा, ए स्क्वायर बराबर चार है तो ए बराबर दो रख दूंगा। यहाँ पे प्लस माइनस में कंफ्यूज मत रहना, ओनली प्लस ही लेना है। तो देखो रिक्वायर्ड एरिया क्या हो जाएगा, इसका इंटीग्रेशन क्या बन गया, एक्स बाई टू, तो x by two, sorry x by two ऐसा बन गया। फिर यहाँ पे under root of a square minus x square, वो आ जाएगा चार minus x square as it is, ठीक है। फिर हम लगाएंगे प्लस ए स्क्वायर बटे दो, चार बटे दो, sine inverse x by a, x by a, a की जगह क्या दो, दो आ जाएगा, ये बन गया। लिमिट्स क्या है, जीरो से लेके दो तक, तो जीरो से लेके दो तक। इसको सोल्व करते हैं तो सबसे पहले मैं इसमें टू डालूंगा तो क्या बन जाएगा, इधर बन जाएगा two by two under root चार माइनस दो का स्क्वायर चार, फोर माइनस फोर प्लस यहाँ पे फोर बाई टू को अगर हम काटेंगे तो यहाँ पे दो बच जाएगा, तो यहाँ पे टू, फिर है sine inverse x by two, तो दो एक्स की जगह मैं दो डालूंगा तो टू बाई टू हो जाएगा, वन बन जाएगा, माइनस। अब मैं लोअर लिमिट डालूंगा जीरो, तो जीरो उठा के जब मैं यहाँ रखूँगा तो ये जीरो बन जाएगा, जीरो इंटू समथिंग सब जीरो हो गया। साइन इनवर्स जीरो बटे दो, तो जीरो बटे दो जीरो हो गया, साइन इनवर्स जीरो भी जीरो ही होता है, तो जीरो ही हो गया, ख़त्म। इसको सोल्व करते हैं। देखो चार माइनस चार ये भी जीरो हो गया, बस ये बच गया। यहाँ पे क्या है, two into sine inverse one, sine inverse one कितना होता है, साइन इनवर्स वन होता है नब्बे डिग्री, है ना। वन आंसर तो नब्बे डिग्री पे आता है, मतलब पाई बाई टू पे, तो पाई बाई टू आ जाएगा, टू से टू कट जाएगा, क्या बच गया, पाई बच गया। ये हो गया अपना आंसर। तो यही हमने पिछले वाले तरीके से भी निकाला था, ये क्वाड्रेंट है तो उसका answer, total answer four pi, total area four pi, तो क्वाड्रेंट है तो उसका वन फोर्थ हो जाएगा, पाई आंसर आ जाएगा। तो option A is the correct option. और ऐसे हमने ऊपर वाला माइनस नीचे वाला लगा के लिमिट्स एक्स बराबर जीरो से दो तक लगा के हमने ये भी आंसर निकाल दिया, पाई आ गया। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो दोस्तों ये है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इस एक्सरसाइज का last question. Area of the region bounded by the curve y square equal to four x, ये एक पैराबोला है, and y axis and the line y equal to three, y equal to three मतलब ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइन बनेगी। इज, यहाँ पे चार ऑप्शन यहाँ पर दे रखे हैं। तो देखो कैसा कैसा बनेगा, यहाँ पर करते हैं डायग्राम से चालू करते हैं सारी चीज़ें। तो ऐसा है, y square equal to four x, y square है, जब वाई स्क्वायर होता है ना तब या तो दाईं तरफ खुलता है या फिर बाईं तरफ खुलता है। यहाँ पे वाई स्क्वायर बराबर पॉजिटिव है, फोर एक्स है ना, पॉजिटिव है, तो ये दाईं तरफ खुलेगा, पॉजिटिव एक्स की साइड में खुलेगा। तो इसका डायग्राम बन जाएगा अपने पैराबोला का कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। ये क्या हो गया अपना y square equal to four x है तो फोर एक्स ऐसा हो गया। वाई एक्सिस देखो मैं हाईलाइट करता हुआ चलता हूँ, एक तो ये अपना ये कर्व हो गया पैराबोला, ठीक है, ये रेड वाला जो है ना ये हो गया। फिर क्या है वाई एक्सिस, मतलब ये वाई एक्सिस हो गया, ये हो गया। इसको थोड़ा साइड में कर रहा हूँ ताकि थोड़ा चमक के दिखाई दे। Y इक्वल टू थ्री, तो y इक्वल टू थ्री देखो हॉरिजॉन्टल लाइन है तो y बराबर थ्री ऐसे जाएगी ऐसे। अब देखो यार इस ग्राफ से भी और इस वाई एक्सिस से भी और इस लाइन से भी कौन सा एरिया बाउंडेड है, ये वाला एरिया बाउंडेड है, हमें इसका आंसर निकालना है, ये वाला एरिया, समझ गए। तो इसमें मैं चाहूँ तो ऊपर वाला माइनस नीचे वाला ये भी कर सकता हूँ। उस केस में मेरे को यहाँ से लेके यहाँ तक, क्योंकि ये वाला कोना इधर है ना सबसे एक्सट्रीम यहाँ पर है, तो मेरे को यहाँ से लेके यहाँ तक इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। लेकिन इतनी माथापच्ची क्यों करूँ, इस लाइन की इक्वेशन क्या है y बराबर तीन, तो उस केस में मैं दायां मतलब ये वाला दायां माइनस बायां ये कर दूंगा, राइट वाला माइनस लेफ्ट वाला, है ना, राइट वाला पैराबोला है और लेफ्ट वाला ये अपना वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस बोले तो एक्स बराबर जीरो, ठीक है। तो इसमें अब लिमिट्स जब मैं दायां माइनस बायां करता हूँ तो इसमें लिमिट्स भी वाई की आती है, तो ये यहाँ से लेके ये पोर्शन हो जाएगा, ये लिमिट्स लग जाएगी। ये वाला पॉइंट क्या है वाई बराबर जीरो, ये पॉइंट क्या है वाई बराबर तीन, तो जीरो से तीन ऐसा बन जाएगा। तो ये अपना जो रिक्वायर्ड एरिया ना ये लिख देता हूँ, द रिक्वायर्ड एरिया बराबर इंटीग्रेशन, मैं क्या करूँगा दायां माइनस बायां करूँगा, मतलब राइट माइनस लेफ्ट। राइट में कौन है, ये पैराबोला है, है ना, राइट में कौन है पैराबोला, और लेफ्ट में कौन है, लेफ्ट में ये है ये, तो ये राइट और ये लेफ्ट। लेफ्ट में ये है अपना वाई एक्सिस, वाई एक्सिस मतलब एक्स बराबर जीरो, वाई एक्सिस मतलब एक्स बराबर जीरो। देखो दोस्तों मैं लिमिट्स रखूंगा, जब मैं राइट माइनस लेफ्ट करता हूँ तो लिमिट आती है वाई की, तो वाई बराबर जीरो से वाई बराबर तीन, यहाँ पे जीरो से तीन आ जाएगी लिमिट, ये वाई की लिमिट्स है। जब हम वाई की लिमिट्स रखते हैं तो इंटीग्रेशन भी डी वाई मतलब वाई के रेस्पेक्ट में होगा। अब राइट वाला मतलब पैराबोला, तो पैराबोला में भी मेरे को वाई की टर्म्स चाहिए, वाई वाली टर्म्स चाहिए। तो यहाँ पे क्या है पैराबोला की इक्वेशन वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, तो मैं एक्स की वैल्यू जब निकालूंगा ना तो मेरे को वाई की टर्म्स मिल जाएगी, वाई नहीं मिलेगा, वाई की टर्म्स मिल जाएगी। तो एक्स बरा y square equal to four x है, इसको सोल्व करते हैं तो ये एक्स के साथ चार है ना, वो इधर भेज दूंगा, तो क्या हो जाएगा वाई स्क्वायर बटे चार हो जाएगा बराबर एक्स। तो ये पैराबोला, यही पैराबोला है अपना, तो एक्स की वैल्यू क्या है वाई स्क्वायर बटे चार, वो आ जाएगी यहाँ पे वाई स्क्वायर बटे चार, ये वाई स्क्वायर है, ठीक है, वाई स्क्वायर है ये, माइनस लेफ्ट वाला मतलब वाई एक्सिस, वाई एक्सिस क्या है एक्स बराबर जीरो, देखो पैराबोला ये था एक्स बराबर वाई स्क्वायर बटे चार, तो वाई स्क्वायर बटे चार आ गया। लेफ्ट मतलब वाई एक्सिस क्या है एक्स बराबर जीरो, तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा, ठीक है। एक्स की वैल्यूज वाई की टर्म्स में होती है, तो वाई की टर्म्स हमें यहाँ पर चाहिए क्योंकि इंटीग्रेशन वाई के रेस्पेक्ट में हो रहा है, क्यों, क्योंकि लिमिट्स हमने वाई की रखी है, तो सब कुछ कनेक्टेड है यहाँ पर, मज़ा आता है इसमें करने में। देखो इंटीग्रेट करते हैं तो ये क्या हो गया जीरो से तीन, बस ये बचा वाई स्क्वायर बटे चार डॉट डी वाई। यहाँ पे जो एक बटा चार है ना इसको तो निकाल लो बाहर, बचा वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है वाई क्यूब बटा तीन, और जीरो से लेके तीन तक यहाँ पे लिमिट लग जाएगी जीरो टू थ्री। सोल्व करते हैं तो यहाँ पे क्या आ गया वन बाई फोर और थ्री इसमें मैं डालूंगा तो क्या बन जाएगा, सबसे पहले थ्री डालूंगा तो थ्री का क्यूब हो जाएगा सत्ताईस बटे नीचे तीन माइनस, अब मैं जीरो डालूंगा तो क्या हो जाएगा जीरो बटा तीन, जीरो हो जाएगा, कोई मतलब नहीं है। तो अब हम इसको सोल्व कर लेते हैं। तो जो तीन है ना तीन, ये सत्ताईस को काटेगा तो नौ तिया सत्ताईस, नौ हो जाएगा। तो ऊपर बचा नौ और नीचे बचा चार, बाकी जीरो और वन इनका कोई मतलब नहीं है। तो ऊपर क्या बचा नाइन और नीचे क्या फोर, इतना स्क्वायर यूनिट्स का आंसर बन जाएगा। वैसे तो अपने पास ऑप्शन है नाइन बाई फोर, ये आंसर किस में आ रहा है, तो नाइन बाई फोर इसके अंदर आ रहा है, है ना, option B is the correct option. तो आई होप दोस्तों ये आपको समझ में आया है। मैं मतलब ये एक्चुअली मेरी स्टाइल है ऐसे सोल्व करने की, आपको ऐसा हो सकता है कि अलग-अलग टीचर्स थोड़ा अलग-अलग उनका देखने का नज़रिया हो, लेकिन मैंने जब, जब भी ऐसा मतलब एक माइंड सेट डेवलप कर लिया है, जब मैं ऐसे क्वेश्चन करता हूँ ना, अगर कहीं पे कोई प्रॉब्लम भी होती है तो वो इस प्रोसेस में ऑटोमेटिकली रेक्टिफाई हो जाती है, मतलब पता चल के सही भी हो जाती है वो प्रॉब्लम, है ना। बस लास्ट में कोई कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाए तो वो अलग बात है, लेकिन वो तो देखो कहीं किसी भी मेथड में हो सकती है, लेकिन इस मेथड में ना कोई कंसेप्चुअल मिस्टेक नहीं होने वाली, ये मेरे को पक्का पता है, क्योंकि मैं हर बार जब भी ये मेथड लगाता हूँ, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, उसके साथ में एक्स की लिमिट्स, तो कोई दिक्कत नहीं होती। अ, दाईं तरफ वाला माइनस बाईं तरफ वाला ना, राइट माइनस लेफ्ट, तो वाई की लिमिट्स, तो उसमें कभी कोई दिक्कत नहीं होती। कभी भी हम ऐसा मतलब कभी भी लगाता हूँ ना तो मज़ा आ जाता है, और कभी आंसर कंसेप्चुअली गलत होता ही नहीं है। तो यही हैबिट मैं चाहता हूँ कि आप भी डेवलप कर लो, तो कभी इसमें कोई दिक्कत होगी नहीं, है ना। मतलब ऐसे खुद से भी कुछ क्वेश्चंस करना तो मज़ा आ जाएगा आपको करके। तो दोस्तों ये अपनी हुई एक्सरसाइज कौन सी 8.1। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you very much.